प्रधान सेवक माननीय नरेंद्र मोदी जी जन्मदिन हमारे संगठन और हमारे संगठन के साथ हमारे महासंरक्षक इरफान साहब भी मौजूद हैं। हम सब मिलकर 11 से 17 तक ये कार्यक्रम करते रहेंगे। और उत्साह है मुस्लिम समाज में, उत्साह है पसमंदा समाज में कि जैसे कि मैंने कहा था कि लाल किले की प्राचीर से जब पसमंदा का नाम लिया जाता है तो एक सत्तर वर्षों बाद में कोई ऐसा मसीहा आया है जो पसमंदा का नाम लेकर उसके दर्द को जानकर उस तक पहुंचने का निर्देश दिए हैं अपने मंत्रियों को, अपने कार्यकर्ताओं को, अपने पदाधिकारियों को। तो आज खुशी का विषय है, सत्रह तक मनाएंगे।
इस देश के युवराज जी हैं, उन्होंने यहाँ से यात्रा शुरू की, तो उनकी जो यात्रा है वो भारत जोड़ने के लिए नहीं है, वो अपने समाज, अपने ख़ानदान को जोड़ने के लिए, Congress को जोड़ने के लिए, वो कोई देश के आदमियों को नहीं जोड़ रहे। हमारा देश तो जुड़ा है और इतनी अच्छी तरीके से जुड़ा है। और किसके नेतृत्व में जुड़ा है? हमारे जो प्रधानमंत्री हैं आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी, उनके नेतृत्व में जो है ये देश जुड़ा है और चट्टान की तरीके से मजबूत है।
इस समय हम मौजूद हैं नोएडा सेक्टर 6 में और आने वाली 17 सितंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का जन्मदिन है, बहत्तरवां जन्मदिन है। और उसी के उपलक्ष्य में हमने आपको पहले भी रिपोर्ट दिखाई थी कि जो Pasmanda Muslim समाज उत्थान समिति संघ है वो 11 सितंबर से ही एक पखवाड़ा मना रही है। पूरे सप्ताह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का जन्मदिन मनाया जाएगा। देश के अलग-अलग स्थानों में जाकर के, अ, जो Pasmanda Muslim समाज उत्थान समिति, अ, के जो, अ, सदस्य हैं वो अलग-अलग कार्यक्रम आयोजित कर रहे हैं। इससे पहले भी नोएडा में जो कार्यक्रम आयोजित किया गया बच्चों को, उसमें, अ, जो है फल वगैरह बांटे गए। और अब आज इसी उपलक्ष्य में आगे इस कड़ी में बढ़ते हुए यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं कैमरामैन को विजुअल दिखाऊंगा। आज दोपहर को यहाँ पर जो, अ, लोग यहाँ पर राहगीर जो चल रहे हैं उनके लिए यहाँ पर भोजन की व्यवस्था रखी गई है। और ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के, अ, जन्मदिन के उपलक्ष्य पर दरअसल, अ, समाज के लोगों की तरफ से, पसमंदा समाज के लोगों की तरफ से मनाया जा रहा है। और सबसे पहले आइए हम बात करेंगे इस Pasmanda Muslim समाज संघ के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं एहसान खान अब्बासी जी, उनसे बात करेंगे। अ, हम पहले भी आए थे, ये कार्यक्रम की शुरुआत जब की गई थी, और अब इसी कड़ी में आगे चल करके अलग-अलग कार्यक्रम किए जा रहे हैं, उसको लेकर आप हमारे दर्शकों को बताएं।
देश के सभी नागरिकों को कहना चाहता हूँ कि मुस्लिम समाज आज उस प्रधान सेवक का, आज पसमंदा समाज के मसीहा का, आज हर गरीब के मसीहा का जन्मदिन मना रहा है, क्योंकि हम की और हमारी, हम सब की सुध लेने वाला, हम सबसे मोहब्बत करने वाला, हम सब की रक्षा सुरक्षा करने वाला और हम सब का ख्याल रखने वाला प्रधान सेवक माननीय नरेंद्र मोदी जी जन्मदिन हमारे संगठन और हमारे संगठन के साथ हमारे महासंरक्षक इरफान साहब भी मौजूद हैं। हम सब मिलकर 11 से 17 तक ये कार्यक्रम करते रहेंगे। और उत्साह है मुस्लिम समाज में, उत्साह है पसमंदा समाज में कि जैसे कि मैंने कहा था कि लाल किले की प्राचीर से जब पसमंदा का नाम लिया जाता है तो एक सत्तर वर्षों बाद में कोई ऐसा मसीहा आया है जो पसमंदा का नाम लेकर उसके दर्द को जानकर उस तक पहुंचने का निर्देश दिए हैं अपने मंत्रियों को, अपने कार्यकर्ताओं को, अपने पदाधिकारियों को। तो आज खुशी का विषय है, सत्रह तक मनाएंगे।
क्योंकि आज का तीसरा दिन है हमारा और सत्रह तारीख को जन्मदिन है, तो ये हर्षोल्लास से ऐसे ही पखवाड़ा चलता रहेगा। सेवा सप्ताह के नाम से ये कार्यक्रम रखा गया हुआ है, सेवा सप्ताह समर्पण के नाम से ये कार्यक्रम चलता रहेगा।
पसमंदा समाज को सरकारी सुविधाओं का लाभ मिले, ये तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा। इसके साथ ही जो bhartiya janta party है, जिसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आज जो है देश के इस पद पर पहुंचे हैं, उन्होंने BJP की भी राष्ट्रीय कार्यकारिणी बैठक में कहा कि पसमंदा समाज के जो हमारे कार्यकर्ता हैं, जो हमारे साथ लीडर जुड़े हैं, उनको भी जो है यूनिट्स में जगह दी जाए। तो यहाँ पर अगर बात की जाए पसमंदा समाज को काफ़ी जो है bhartiya janta party की तरफ से भी बढ़ावा दिया जा रहा है, उसको लेकर आप क्या कहेंगे?
हम इस माननीय प्रधानमंत्री की पहल का स्वागत करते हैं। मेरी संस्था, हम सामाजिक सेवक, समाज सेवी संस्था हैं, हम केवल समाज का कार्य करेंगे। अगर प्रधानमंत्री मोदी जी को लगता है कि पसमंदा समाज का कोई भी व्यक्ति या कोई भी समाज सेवी अच्छा कार्य कर सकता है, उसको मंत्रिमंडल में या उसको पता अधिकारी बना सकता है, तो हम उसकी पहल करेंगे। लेकिन हमारे संगठन सदैव गरीबों के लिए, मजदूरों के लिए, वंचितों के लिए, शोषितों के लिए कार्य करते रहेगी और हर प्रदेश में, हर जिले में जहाँ जहाँ हमारी कमेटी गठित है वो कार्य कर रही है। हम जनता के बीच जाएंगे और पसमंदा समाज के लोग बीच जाएंगे, मुस्लिम समाज के बीच जाएंगे, उनको समझाएंगे और उनको मुख्य धारा जोड़ने का कार्य करेंगे।
हमारे साथ इरफान जी भी मौजूद हैं जो इस संगठन के साथ एक लंबे समय से जुड़े हुए हैं, इनके साथ हर जगह मौजूद रहते हैं। अगर बात की जाए पसमंदा समाज को लेकर के, जैसे माइनॉरिटी को लेकर कहा जाए तो इस समय विपक्ष की तरफ से भी एक भारत जोड़ो यात्रा अभियान चलाया जा रहा है और उसमें कहा जा रहा है कि अब समय आ गया है कि देश की माइनॉरिटी को इन्होंने कुछ नहीं दिया और हमें जो है इनको उखाड़ फेंकना है, इनके इस सरकार से उखाड़ फेंकना है, उसको लेकर।
नहीं, सबसे पहले तो मैं आपको बधाई देता हूं कि आपने इतना अच्छा जो है, जो एक यक्स पर्सन आज जो है दो तीन दिन से ये घूम रहा है पूरे देश में, और आपने देखा होगा जो इस देश के युवराज जी हैं, उन्होंने यहाँ से यात्रा शुरू की, तो उनकी जो यात्रा है वो भारत जोड़ने के लिए नहीं है, वो अपने समाज, अपने ख़ानदान को जोड़ने के लिए, Congress को जोड़ने के लिए, वो कोई देश के आदमियों को नहीं जोड़ रहे। हमारा देश तो जुड़ा है और इतनी अच्छी तरीके से जुड़ा है, और किसके नेतृत्व में जुड़ा है? हमारे जो प्रधानमंत्री हैं आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी, उनके नेतृत्व में जो है ये देश जुड़ा है और चट्टान की तरीके से मजबूत है। और वो जिस तरीके की यात्रा का जिस तरीके से वो संचालन कर रहे हैं, आपने देखा होगा अभी परसों जो है तो हमारे जो है जो विवेकानंद जी थे उनसे रिलेटेड एक बहुत जो है एक यादगार दिन था, लेकिन हमारे जो युवराज हैं वो युवराज ने जो है विवेकानंद जी को ना कभी श्रद्धांजलि अर्पित की, ना उनकी मूर्ति पर उन्होंने माल्यार्पण करा किया, ना उन्होंने शिकागो की घटना का कोई जो है वर्णन किया। तो वो सिर्फ और सिर्फ अपने परिवार को जोड़ने के लिए या अपने जो है, क्योंकि रोज़ाना आप देखते होंगे जो बड़े-बड़े Congress के दिग्गज हैं वो रोज़ाना पार्टी को छोड़कर जा रहे हैं। किस लिए जा रहे हैं कि ना वहाँ पर नेता है, ना कोई नीति है, ना देश के कोई विकास का उन पर एजेंडा है। और मैं तो ये भी बताना चाहता हूँ कि हमारी जो पार्टी है और हमारे जो प्रधानमंत्री हैं, हमारे जो वज़ीर आज़म हैं, वो चाहते हैं कि सशक्त विपक्ष होना चाहिए।
इसलिए कि जब तक जो है सशक्त जो है विपक्ष नहीं होता तो लोकतंत्र मजबूत नहीं होता। लेकिन हमारे जो युवराज हैं वो वो कहाँ मतलब जो है कितना स्टैंड कर रहे हैं, क्या उसका यात्रा का संदेश दे रहे हैं, वो आज तक किसी जगह नज़र नहीं आया। वो दो चार पाँच लोगों से मिलकर दो चार पाँच किलोमीटर चलकर वो उसका श्री गणेश करने के चक्कर में लगे हैं। और मैं तो आपको बताना चाहता हूँ, ये ये तो पाँच किलोमीटर मैं रोज़ पैदल चलता हूँ, रोज़ जाकर जो है अपने देश के नागरिकों नागरिकों से मिलता हूँ। ये देश मजबूत है और चट्टान की तरीके से जुड़ा है। और हमारा तो सपना है, bhartiya janta party का सपना है, नरेंद्र मोदी जी का सपना है कि देश जो है विशाल देश बने, विशाल भारत बने, अखंड भारत बने, उसकी तरफ जो है ये हम चल रहे हैं। और जैसा कि आज आप देख रहे हैं, जो हमारा संगठन है मुस्लिम पसमानदा समाज उत्थान समिति संघ, वो बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। और जिस तरीके का आह्वान हमारे माननीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जी ने हैदराबाद की धरती से पसमानदा समाज को जोड़ने का किया था, वो लगातार हमारा जो ये कारवां है ये देश के सर सब राज्यों में पहुंच रहा है। अभी आपने देखा कि जैसे हमने 11 तारीख से लेकर 17 तारीख तक सेवा और समर्पण सप्ताह का कार्यक्रम आयोजित करने का फैसला किया है, उसी की कड़ी में आज गरीबों को, मजलूमों को, शोषितों को, पीड़ितों को, जिनको कभी दो टाइम का खाना नहीं मिलता और वो अपनी मेहनत और मजदूरी करते हैं, उनके ही भोजन के वितरण का कार्यक्रम आप देख रहे हैं वो चालू किया है। एकदम पौष्टिक आहार देने की हम कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि आपने देखा होगा कि अभी पिछले दिनों एक पोषण सप्ताह भी मनाया गया था और अभी जो है bhartiya janta party भी जो है सत्रह तारीख से लेकर गांधी जयंती तक तक जो है वो पंद्रह दिन जो है वो सेवा पखवाड़ा मना रही है। तो उसी पखवाड़े का हमारा जो है वो सत्रह तारीख में ख़त्म होगा और पार्टी का चालू होगा, क्योंकि हम पार्टी के उसी के कार्यकर्ता हैं। फिर लगातार उस पंद्रह दिन भी हम जुड़े रहेंगे। लेकिन अभी हमारी जो संस्था है वो देश को जोड़ने का काम, पसमानदा समाज को जोड़ने का काम और उनके उत्थान का काम हम जो है चालू किया है। आप जैसा देख रहे हैं कि जिस दिन प्रधानमंत्री जी ने, जिस दिन हमारा जो है अमृत महोत्सव का समापन उन्होंने लाल किले की प्राचीर से किया था, तो उन्होंने अमृत काल के लिए पंच प्रण का आह्वान पूरे देश की जनता से किया था, पूरे देश के लोगों से किया था। उसी को निमित्त रखते हुए हमने भी अपने पंच प्रण का आह्वान जो है अपनी संस्था के माध्यम से किया है। और bhartiya janta party की जो पंचनिष्ठाएं हैं उसी को मद्देनजर रखते हुए हमारी संस्था ने भी पंचनिष्ठाओं का आह्वान जो है पसमानदा समाज से किया है। तो हम चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा इस हम इस सप्ताह में जुड़कर सेवा और समर्पण में गरीब और लोगों की मदद करने का जो आह्वान है वो सब पसमानदा समाज को करना चाहिए। हमारे भी सब पूरे राष्ट्रीय जो पदाधिकारी हैं वो सब जगह रोज़ाना कहीं ना कहीं कार्यक्रम कर रहे हैं। एक सूरत में कार्यक्रम हुआ, कल हमारा लोनी में होने वाला है और Delhi में भी हमारे कार्यक्रम होने वाले हैं, महाराष्ट्र में भी होने वाला है, झारखंड में भी होने वाला है, हमारा उत्तराखंड में भी होने वाला है, बिहार में भी होने वाला है और उत्तर प्रदेश के बाकी हिस्सों में भी होने वाला है। ये कारवां लगातार हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी एहसान खान जी के नेतृत्व में और सब पदाधिकारियों की मेहनत से आगे ये बढ़ना बढ़ता रहेगा। इसी के साथ अब हम आपके सामने ही ये भोजन का वितरण हम चालू कर रहे हैं और उसके बाद में आप भी हमारे इस पौष्टिक भोजन का आप भी आनंद लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।
नहीं, तुम तुम मत।
देखिए यहाँ पर इस इस समय आप विजुअल्स देख रहे हैं। दरअसल अगर बात की जाए देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का जो जन्मदिन आने वाला है सत्रह सितंबर को, उसको मनाया जा रहा है पसमंदा समाज की तरफ से। खास तौर पर अगर बात की जाए जिस तरह से अभी पिछले कुछ दिनों से bhartiya janta party का भी ये मोटो रहा है कि पसमंदा समाज जिनको पहले से वंचित रखा गया है, सरकारी सुविधाओं से वंचित रखा गया है, उनको वो लाभ नहीं दिए गए जो उनको मिलने चाहिए थे, जो बाकी समाज के लोगों को दिए जाते हैं, तो उसको लेकर यहाँ पर दिशा निर्देश दिए गए थे कि इन लोगों को सब तरह के जो है सरकारी सुविधाओं का लाभ मिले, किसी तरह से भी ये जो है वंचित ना रहें, उस पर ध्यान दिया जाए। और साथ में ही bhartiya janta party ने भी जो अपनी राष्ट्रीय कार्यकारिणी बैठक हुई थी उसमें भी ये फैसला किया था कि हम इन लोगों के बीच में जो है अपनी सक्रियता बढ़ाएंगे, स्नेह मिलन के कार्यक्रम किए जाएंगे। और उसी के उपलक्ष्य में आप देख सकते हैं कि तरह-तरह की बैठकों का भी आयोजन किया जा रहा है। और वहीं पर अब ये पसमंदा समाज, Pasmanda Muslim समाज उत्थान समिति संघ जो है वो काफ़ी ज़्यादा खुश हैं कि किस तरह से जो है इनको बढ़ावा दिया जा रहा है। देश के अंदर पहले की सरकारों की अगर बात की जाए तो उस समय जो है इनको इतना बढ़ावा नहीं दिया जाता था, इतना जो है आगे नहीं आने दिया जाता था। लेकिन अगर अभी इस समय की जो केंद्र सरकार है, जो bhartiya janta party की सरकार है, खासतौर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की काफ़ी तारीफ ये लोग कर रहे हैं कि हम खुश हैं कि वो जिस तरह से हम लोगों को साथ में चला रहे हैं, हम लोगों का नाम जब इस तरह से खुले मन से लिया जाता है तो हम भी अपने आप को जो है गौरवान्वित उससे महसूस करते हैं। तो उसी उपलक्ष्य में अभी ये पूरा एक सप्ताह, एक पूरा पखवाड़ा जो है इनके संगठन की तरफ से पूरे देश भर में जो है मनाया जा रहा है। गरीबों के बीच में फल बांटना, जो है इस तरह से भोजन बांटना, किताबों का वितरण करना, इसी तरह से जो है ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जन्मदिन जो है वो मना रहे हैं।